ए मेरी माँ और बहनों बुजुर्गों जरा सुनों बच्चे का दर्द ना कहे ये वाकया सुनों बच्चों सुनों जवानों खौर से फिक्र से सुनों क्या हाल हुआ जर्द में बच्चे का देखिये मुलके अरब की है बड़ी मशुहूर दास्ता एक बुढ़ी मा के बेटे का पुरदर्द है बयाँ एक लवता मा का बेटा बड़ा ही हसीन था वालिद का उसके सर पे साया भी नहीं था पाला था मा ने उसको बड़े लाडो प्यार से दोनों बड़े खरीब थे परवर दिगार से बेटा शहीद जंग में जिस वक्त हो गया बेटे की खबर सुनके जिगर मा का भट गया क्या हाल आगे होता है अब सुनिए घौर से ये वाक्या मशुहूर है हर एक तार से ये वाक्या मशुहूर है हर एक तार से जंगे बदर का वाक्या है सुनिए घौर से जंगे बदर का वाक्या है सुनिए घौर से ये वाक्या मशुहूर है हर एक तार से ये वाक्या मशुहूर है हर एक तार से जंगे बदर का वाक्या है सुनिए घौर से जंगे बदर का वाक्या है सुनिए घौर से सुनिये गोर से जंगे बदर का वाक्या है सुनिये गोर से हाँ हजरात ये वाक्या अब मैं आगे इस्टार्ट कर रहा हूं समात फर्माएं कवज्य चाहूंगा क्या हुआ एक बेटा जंग में शहीद होता है वो जिन्दा कैसे होता है मा उसकी उसको कितना प्यार करती है समात फर्माएं आया मदीने की तरफ कुपारों का लशकर कमजोरों से लड़ने के लिए आये बहादर सरकार ने एलान किया आओ मौमिनों बेदीनों की तलवारों से ठकराओ मौमिनों घफलत का वक्त ये नहीं ऐ मौमिनों उठो अल्ला की रहमत का तुम लेकर जुनू उठो एक नौजवाने जब सुना एलाने मुस्तफा दौडा हुआ वो घर गया और मा से ये कहा एक बात जरा सुनिये मेरी प्यारी अम्मी जां मैं भी जिहाद के लिए मैदा में जाऊंगा लड़के की बात सुनके मा दिल शाद हो गई जैसे वो जाके खुल्द में आबाद हो गई लड़के का मा था चुम के बोली ये उसकी मा कब जाएंगे जिहाद पे सरकारे दो जाहां लड़के का मा था चुम के बोली ये उसकी मा कब जाएंगे जिहाद के सरकारे दो जाहां बोला फजर के बाद रमा होगा खापला सरकार ने खुद कर दिया है इसका फैसला मर जाओ तो शहीद ये कहता है एजाजी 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 जिन्दा रहे तो दुनिया में कहलाओ गाजी जिन्दा रहे तो दुनिया में कहलाओ गाजी जिन्दा रहे तो दुनिया में कहलाओ गाजी कहलाओ गाजी हाँ हजराद जिन्दा रहे तो दुनिया में कहलाओ गाजी ये कौन कह रहा है ये उसका बेटा कह रहा है बेटे की उम्र देखिए बेटा मासूम है और देखिए उसका हुसला कितना बड़ा है समात फर्माएं बखते आजाँ तुम मुझे को जगा देना अमी जाँ बखते आजाँ तुम मुझे को जगा देना अमी जाँ ताके नमाज पढ़ने पहुँच जाऊं मैं वहाँ ये कहके वो तो सो गया चादर को तानिके जल्दी ही सुबहा उठना है ये दिल में ठानिके खुदुरत खोदा की देखिये ये वाक्या हुआ कैसा वाक्या हुआ? समाँ फर्माएं? कुदुरत खोदा की देखिये ये वाक्या हुआ लड़के को एक सापुने सोते में डस लिया वो नौ जवान तलपा और बेहोश हो गया मरके हमेशा के लिए खामोश हो गया जब मा उठी सुबहा को जगाने के वास्ते सोते हुए की नींद भगाने के वास्ते आवाज दी बेटे को के उठ जाओ मेरे लाल जाना है चंग पर तुम्हें इतना नहीं खयाल उठ जाओ मस्जिदों में अब होने लगी आजान है मस्जिदे नबवी में जमा सारे मुसल्मा छूकर जो देखा बेटे को वहशत हुई बड़ी और बेटे को मुर्दा देखके चक्रा के गिर पड़ी आया जो होश चीख कर बोली मेरे यारब ऐ मेरे मौला आए ये क्या हो गया घजब खाली हुई है गोद उजड मेरा घट गया अरे खाली हुई है गोद उजड मेरा घर गया बाप पहले मर चुका था बेटा भी मर गया उठ जाओ मसजीतो में अब होने लगी अजाँ है मसजीदे नबवी में जमा सारे मुसल्माँ उठ जाओ मसजीदों में अब होने लगी अजाँ है मसजीदे नबवी में जमा सारे मुसल्माँ चुकर जो देखा बेटे को बहशत हुई बड़ी और बेटे को मुर्दा देखके चक्रा के गिर गई आया जो होश चीख कर बोली मेरे या रब आय मेरे मौला आये ये क्या हो गया घजब खाली हुई है गोद उजड मेरा घर गया खाली हुई है गोद उजड मेरा घर गया बाप पहले मर चुका था बेटा भी मर गया बाप पहले मर चुका था अब बेटा भी मर गया मा पहले से बेवा थी मा पहले से बेवा थी एक सहारा था उसका सिर्फ उसकी आउलाद वो भी जंग में शहीद हो गया जब वो जंग में शहीद हो गया तो मा का बुरा हाल हो गया अब देखे साब वो दौा कर रही है और किसे करवा रही है दौा वो कहां पे जाती है और जहां पे वो जाती है वो रो रो के बयान करती है अब देखिए रोने की सदा पडोसी लोग सुन रहे हैं सुन के जमा हो रहे हैं अब देखिए वहां पे काउन आता है और माग किस्ते परियाद करती है ये समात फर्माएं रोने की सदा सुनके पड़ोसी जमा हुए क्या हो गया है माजरा सब देखने लगे अरे रोने की सदा सुनके पड़ोसी जमा हुए क्या हो गया है माजिरा सब देखने लगे पढ़ने नमाज घर से अली मुर्तुजा चले रोने की सदा सुनके वहाँ आप रुख गए पूछा भीरे कुपडोसी से क्या बात ये है भाई ये कौन रोके देती है महुला की दोहाई घर से निकल के बुढ़िया ये बोली के या उली मुश्किल में फस गई हूँ मैं मुश्किल खुशा उली घर से निकल के बुढ़िया ये बोली के या ओली अरे मुश्किल मैं फस गई हूँ मैं मुश्किल कुशा ओली ये मौमिनों के लशकर का मासूम मुजाहिद घर ही में मर गया मेरा मजलूम मुजाहिद दिखलाओ करामत अब खुदा के कलाम का दिखलाओ करामत अब खुदा के कलाम का मैं सद का मांगती हूँ मुहम्मद के नाम का मैं सद का मांगती हूँ मुहम्मद के नाम का मुहम्मद के नाम का मुहम्मद के नाम का मुहम्मद के नाम का हजरत अली तंग रह गए पशो पश में पढ़ गए कहने लगे आई मा कैसा सद्का मांगना चाहती है आप तो उसकी मा ने लड़के की मा ने सारी दास्तान बताई आपको बड़ा दुख हुआ कहा मैं अल्ला ताला से दूआ करूंगा इसके लिए देखिए आप दूआ हाथ उठा करके करते हैं वो लड़का कैसे जिन्दा होता है ये मुलाज़ा फरमाएं बोले अली के सबर जरा सबर बड़ी भी मुझे को बता के लड़के से क्या बात हुई थी रोरो के सारा माजरा दुढ़िया ने बताया उठकर सवेरे जंग के जाता मेरा बेटा सुन कर ये सारा माजरा दिल को हुआ मलाल बोले के बड़ी भी जरा अपने को तू संभाल है सारी काइनात का मालिक मेरा मौला है मौत जिन्दगी का भी खालिक मेरा मौला इज़त और जिल्लत सब मेरे मौला के हाथ है मैं हूँ गुलाम मुस्तफ़ा ये मेरी बात है मुश्किल कुशा ने जिस घड़ी बुढ़िया से ये कहा शाने करम को अर्ष पर फिर जोश आ गया पानी मंगा के आप ने फिर उस ते दम किया खालिक मेरे मौला ने फिर उस पर करम किया दस्ते दुआ उठाए जो दुल दुल सवार ने दस्ते दुआ उठाए जो दुल दुल सवार ने लड़के को जिन्दा कर दिया परवर्दिगार ने लड़के को जिन्दा कर दिया परवर्दिगार ने ये वाकया मशुहूर है हर एक तार से ये वाकया मशुहूर है हर एक तार से जंगे बदर का वाकया है सुनिये गोर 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 से हाँ सुनी ये गाल से